दोस्तों, आपने ट्रेन का सफ़र तो काफ़ी किया होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि electrical engineering में इसका काफ़ी जिक्र होता है। इसमें एक सब्जेक्ट है हमारी electrical engineering में जिसका नाम है electric traction. तो दोस्तों, मेरे जो चैनल है इसमें electrical engineering का एक प्लेलिस्ट है जहाँ पे हम लोग नया सीरीज़ चालू करने जा रहे हैं, वो है electric traction. इस सीरीज़ में मैं आपको काफ़ी सारे electric traction से रिलेटेड जो खासकर पॉलिटेक्निक के अंदर होता है उसके बारे में आपको बताऊंगा कि आखिर इंजीनियरिंग में इसका क्या यूज़ होता है, किस तरीके के जो traction होते मिलते हैं, क्या कितने टाइप्स होते हैं और इसका सप्लाई सेक्शन किस तरीके से रहता है। काफ़ी सारी चीज़ जानेंगे, इसके मोटर्स के बारे में जानेंगे और भी बहुत सारी जानकारी मिलेगी आगे आपको। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला टॉपिक ये आता है कि electric traction का मतलब क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, इसमें दो वर्ड है, एक है इलेक्ट्रिक, दूसरा है traction. अब traction क्या होता है ये बताता हूँ। traction का एक छोटा सा इंग्लिश में डेफिनेशन है, the propulsion of vehicle is called traction. अब प्रोपल्शन का मतलब क्या होता है वो समझाता हूँ। देखिए, प्रोपल्शन एक तरीके से फोर्स ऑन द व्हीकल, मतलब गाड़ी को चलाने के लिए जो ताकत लगती है उसको प्रोपल्शन बोलते हैं। और propulsion of vehicle using a medium, मतलब किसी चीज़ को यूज़ करके आप गाड़ी में ताकत लगाते हैं उसे आप traction बोलते हैं एक तरीके से। अब यहाँ पे इलेक्ट्रिक है, मतलब आप इलेक्ट्रिक का यूज़ करके किसी गाड़ी में ताकत लगा के उसे चला रहे हैं, उसे ड्राइव कर रहे हैं, तब उसे बोलते हैं electric traction. ठीक है, मतलब ये आपका क्लियर हो जाएगा कि आखिर electric traction होता है क्या। electric traction में आप इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग करके आपका जो गाड़ी है, जो व्हीकल है, उसे ड्राइव करते हैं इलेक्ट्रिसिटी का फोर्स से। ठीक है, तो ये आपका क्लियर हो गया टॉपिक कि आखिर electric traction होता क्या है। नेक्स्ट टॉपिक आता है कि आखिर क्या-क्या सोर्स है electric traction चलाने के लिए। तो ऑब्वियस सी बात है, हम लोग इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो इलेक्ट्रिसिटी में दो ही चीज़ें, एक है डीसी सोर्स और दूसरा है एसी सोर्स। ठीक है, डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिंग करंट। ठीक है, ये दो ही सोर्स है आपको चलाने के लिए। ये दो सोर्स में भी कुछ अलग-अलग सिस्टम रहते हैं, वो मैं आपको आगे वाली आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। ठीक है, तो अब डीसी सोर्स जो रहता है उसमें बात कर लेते हैं कि उसमें सप्लाई रिक्वायरमेंट क्या रहती है। जो डीसी सोर्सेज रहते हैं वो 600 से 3000 वोल्ट के बीच में हम ओवरहेड में भी डाल सकते हैं और दूसरे में भी डाल सकते हैं। ठीक है, अब मेथड ऑफ प्रोवाइडिंग सप्लाई, मतलब ट्रेन को आप सोर्स किस तरीके से प्रोवाइड करेंगे वो बताता हूँ। देखिए, जो ट्रेन रहता है इसमें आप दो तरीके से सप्लाई प्रोवाइड कर सकते हैं। एक होता है थर्ड रेल सिस्टम, जैसा कि मैंने दिखाया था एक क्लिप में। थर्ड रेल सिस्टम वो होता है जो आपका जो दो रेल्स होती हैं उसके साथ एक और रेल लग जाती है जहाँ पे आप सप्लाई देते हैं, जो जो कि एक लाइव रेल होती है। ठीक है, उसमें सप्लाई रहती है। ठीक है, तो ये जो सप्लाई रहती है ये आपका जो ट्रेन का इंजन है ट्रेन के जो व्हीकल्स, जो, जो व्हील्स होते हैं उससे आपके इंजन तक पहुंचता है और आपकी जो ट्रेन रहती है उसमें सप्लाई आता है। इस तरीके से जो पूरा जो कंप्लीट हो जाता है। अब सर्किट कंप्लीट कैसे होगा, देखिए सप्लाई तो मिल गया, बट जब उसको वापस रिटर्न करना होता है, क्योंकि देखिए सप्लाई कहीं से मिल रहा है तो उसको वापस देना भी पड़ेगा, जैसे लाइव और न्यूट्रल होता है तो अब उसको वापस कहाँ से करेगा, वो होता है आपका जो नॉर्मल रेल है उसी से ही रिटर्न हो जाता है वापस, ठीक है। इस तरीके से पूरा काम करता है सर्किट। अब जो जैसे मैंने पहला बता दिया कि एक होता है आपका थर्ड रेल सिस्टम, और जो दूसरा और सबसे कॉमन सिस्टम है वो होता है आपका ओवरहेड सिस्टम, ठीक है। ओवरहेड लाइन जो रहता है वो रहता है। ओवरहेड लाइन का मतलब जो ट्रेन के ऊपर आप कोई भी रेलवे स्टेशन में जाइए आपको ज़्यादातर ओवरहेड ही सिस्टम मिलेगा, क्योंकि उसके ऊपर में आपको दो से तीन वायर आपको जाती हुई दिखेगी, जहाँ पे एक पेंटोग्राफ, अभी पेंटोग्राफ क्या होता है वो आपको आने वाली वीडियोस में पता चल जाएगा, ठीक है। एक कनेक्टिंग वायर रहता है एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। तो वो जो वायर्स रहती हैं वो जो ऊपर चलती है उसे हम लोग ओवरहेड लाइन सिस्टम बोलते हैं, जहाँ से जो सप्लाई रहता है आपको ऊपर से ही मिलते जाता है, ठीक है। लाइन टू लाइन जो ट्रैक रहेगा उसी के साथ में वो जो लाइव लाइन रहेगी चलती जाएगी, ठीक है। ये दो था, एक है डीसी सिस्टम और एक है एसी सिस्टम। अब जो एसी सिस्टम रहता है ये भी दो तरीके से होते हैं, एक होता है सिंगल फेस और दूसरा होता है थ्री फेस, ठीक है। इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे आने वाले वीडियोस में। आज का वीडियो था जो सिर्फ ओवरव्यू था कि क्या-क्या चीज़ हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। बेसिक मैं आपको बताना चाहता था तो मैं बता दिया। और एक लास्ट एक और मेथड होता है, आ, वो होता है आपका कंपोजिट सिस्टम, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। थैंक यू दोस्तों।